नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। आकांक्षा दुबे मामले में पुलिस पर लापरवाही के लगातार आरोप लगते आ रहे हैं। ऐसे में अब सीबीआई जांच की मांग तेज हो गई है। इसी बीच अधिवक्ता ShashankShekharTripathi ने योगी आदित्यनाथ को मांग पत्र ईमेल किया है। इस मांग पत्र में कुछ बड़ी बातें हैं जिसका जिक्र किया गया है और साथ ही सीबीआई जांच की मांग भी की गई है। तो क्या है वो बड़ी बातें, आज की इस रिपोर्ट में इसी बात पर करेंगे चर्चा। आपको बता दें, ShashankShekharTripathi ने अपने ईमेल में जो मांग पत्र भेजा है योगी आदित्यनाथ को, उसमें साफ कहा गया है कि आकांक्षा दुबे मामला जो कि एक रहस्यमयी मामला बन चुका है, इसमें सीबीआई जांच की मांग होनी चाहिए और सीबीआई जांच करानी चाहिए। और साथ ही ये भी कहा है कि जो फुटेज मिले हैं, जो दस्तावेज मिले हैं, जो कि एक अहम सबूत के रूप में पेश किए जा सकते हैं कोर्ट में, उन्हें सुरक्षित रखा जाए। जी हाँ, इस पूरे मामले में नार्को टेस्ट की बात भी कही गई है। आपको बता दें कि ये होटल के स्टाफ पर लगातार आरोप लगा लगाए जा रहे हैं कि होटल स्टाफ कुछ ना कुछ छिपा रहा है। ऐसे में मांग की गई है कि होटल स्टाफ का भी नार्को टेस्ट ज़रूरी है, वो भी नार्को टेस्ट किया जाना चाहिए। इस पूरे मामले में चौदह बिंदुओं पर सवाल खड़े किए गए हैं और साथ ही उन सभी फुटेजेस की, उन सभी सबूतों की सुरक्षित सुरक्षा का मांग किया गया है कि उन सभी को सुरक्षित रखा जाए, क्योंकि इस मामले में आगे चल करके, क्योंकि ये केस हाई प्रोफाइल है, सबूतों के साथ छेड़छाड़ की जा सकती है। देखना ये होगा कि अधिवक्ता की ये मांग कब तक योगी आदित्यनाथ तक पहुंचती है। आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ से बार-बार परिवार मांग कर रहा है, इंसाफ की गुहार लगा रहा है। कई बड़े फिल्म इंडस्ट्री के चेहरे परिवार से मिलने के लिए पहुंचे हैं। हालांकि अंतिम संस्कार के बाद भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के इन चेहरों की आंखें खुली और वो अब धीरे-धीरे परिवार से मुलाकात करने, उनको ढांढस देने के लिए वहां पहुंच रहे हैं। लेकिन अभी तक कोई राजनेता उनसे मिलने नहीं आया, बिहार के कोई मंत्री उनसे मुलाकात करने नहीं पहुंचे और ना ही योगी आदित्यनाथ से बार-बार गुहार लगाने के बावजूद भी योगी आदित्यनाथ ने इसमें कोई प्रतिक्रिया दी है। देखना ये होगा कि आगे इस मेल का क्या जवाब आता है और क्या इस मांग पत्र को स्वीकार कर लिया जाएगा। सभी की निगाहें इस वक्त योगी आदित्यनाथ पर टिकी हैं और खासकर परिवार की कि इसमें योगी कोई प्रतिक्रिया जरूर दें। फिलहाल आज के लिए इतना ही, देखते रहें next9life।